हलो प्रिवन स्वागत था आप सभी का आज के सेसन में दोस्तों पिछले काफी महीनों से काफी महीनों का मतलब एक या दो महीनों से हम लगातार एक एक्जाम का वेट कर रहे हैं और वह एक्जाम है आपके RBI काफी टाइम से हो रहा था कि कब इसका ओफिसल नोटिफिकेशन रिलीज होगा कब आखिर सारी चीज़े एक दम क्लियर होंगी कि कितनी वेकेंसी हैं क्या सारी चीज़ें हैं तो फानली मेरे दोस्तों RBI ग्रेट बी का जो नोटिफिकेशन है ओफिसल वो आउट हो चुका है बहुत कम टाइम में मैं आपको इस नोटिफिकेशन की सारी जो बाते हैं वो बताने वाला हो तो अगर आप भी RBI ग्रेट B के लिए अगर आप प्रेपेर कर रहे हो और आपकी प्रेपरेशन कॉंटिफिकेशन चल रही है तो आपको इस वीडियो पूरा देखना चाहिए लाज्ट तक इस वीडियो को जरूर देखिएगा बाकी चैनल पे नए है तो सब्सक्राइब कर के बेल आइकन प्रेस कर लिजेगा दोस्तों आप देख सकते हूँ आपकी स्क्रीन पे RBI ग्रेट B का नोटिफिकेशन ओपिन है दो हजात तेईस का तो इस नोटिफिकेशन पे क्या-क्या खास बाते हैं आईए उनके सबसे पहले बात कर लेते हैं देखो जो फॉर्म आया ह अपनी eligibility आपको देख लेनी है कि जिस post के लिए आप form भर रहे हूँ इस post के लिए आप eligible हूँ या नही हूँ खेर इन सारी चीजों की बाते हम आगे करने वाले हैं तो यहाँ पे सबसे पहले जो discuss करने वाली चीज है वो यह है कि आखिर आपकी कब से कब तक ये form भरा जाए दूसरी बात इन्होंने क्या बता रखी है दूसरी बात इन्होंने बता रखी है कि आपके phase 1 का जो exam है अब देखो यहाँ पे तीन post है आप सबको पता है तो grade B के DR general का जो phase 1 का online exam है वो आपका 9 July को schedule हुआ है phase 2 जो है paper 1, 2nd और 3rd तीनों का वो आपका 30 July को schedule हुआ है यानि कि schedule हुआ है 16 July को और phase 2 का जो exam है written के साथ paper 1 और 2nd वो आपका 2 September को schedule हुआ है तो इसमें आपको थोड़ा बहुट time दिया गया है और अगर दोस्तों DSIM post की बात करें RBI grade B के अंदर तो phase 1 का जो paper है वो schedule हुआ है आपके 16 July 2030 को और phase 2nd का जो paper 2nd और 3rd online written examination है यह आपका 19 अगस्त को schedule हुआ है तो एक बात तो clear है वो बात ये clear है कि prelims के exam के लिए आपके पास बिलकुल भी time नहीं है बही मई चल रहा है जून अगला महिना उसके बाद जुलाई से आपके exam स्टार्ट हो जाएंगे तो मेहनत करने पड़ेगी अभी तक अगर लापरवाही बरत रहे थे तो अ आपका जो exam है वो कब होना है दोनों बाते मैंने आपको बता दी जरा आगे चलिए आगे दोस्तों यहाँ पे health facilities है में मतलब नहीं है mobile phone और other electronic device जो है वो आपके band है ये भी इनोंने बता रखा है इस retail notice में इनोंने vacancy की बारे में भी बता रखा है the reserve bank of India services board invites application for eligible candidate तो ये vacancy ज सकते हो general OBC, SC, ST, EWS या फिर कह सकते हैं PWD और अलग-अलग जो fiscally handicapped candidates है सबके लिए जो total vacancy मिला आके है तो overall आप कह सकते हो देखो 8,2,10,11,11 एक बचेगा इसके बाद पिर आप कहोगे सब 2,1,3,3,6,39 और यह आ जाएगा 2 यानि कि approximate हम कह सकते है अप्रॉक्समेट का exact ही है 291 vacancy के लिए आपका यह notification release किया गया है तो तीसरी important बात यहाँ पे देखो पहली important बात कब से कब तक form फिल किया जाएगा second thing is कि आपका जो exam है वो schedule कब हुआ है तीसरी important बात यह है कि आपके यहाँ पे कितनी total vacancy है तो दोस्तो total number of vacancies की बात करें तो वो हमारी 291 इन्होंने release की है किसने RBI ने इसके अलावा आगे चलिए तो यहाँ पे age relaxation का भी साफ साफ चीज़े में इन्सान है तो वो सारी चीज़े आपको पता है जितने भी ph candidate है physically handicapped आपकी disability का जो साइडिकर्ट है वो 40% of 40% से ज़्यादा का होना चाहिए यह भी आपको पता है इसके अलावा pay skill की दोस्तों यहाँ पर बात की गई है तो आप देख सकते हो pay skill जो है यहाँ पर साफ साफ लिखा हुआ है कि pay skill है आपका basic पे 55,000 डोसो salary की बात मैं कर रहा हूँ मैं किसी की बात कर रहा हूँ मैं salary की बात कर रहा हूँ तो दोस्तो salary पे जो आपका pay scale basic पे आपकी 55,000 दोस्तों लेकिन इसके अलावा आपकी कई सारे allowance भी यहाँ पे दे गए हैं special allowance है आपके और यह सारे allowance आपके यहाँ पे लिखे हुए हैं आप देख सकते हो सारे allowance learning के साथ साथ house rent के साथ साथ आपके जितने allowance है वो सारे यहाँ पे mention है और पुल मिलाके overall जो है बिना एचारे के जी हाँ आप जो देख रहे हैं वो बिल्कुल सही है एक लाग सोला हजार नो सो चौदा एक लाग सोला हजार नो सो चौदा रुपए more than 1 lakh की आपकी यह जवाव है मेरे दोस्तों आसान नहीं है ठीक है टोस्ट भी बेहतरीन है तो salary भी उसी रिसाफ से आपको दी जा रही है अच्छा इसके अलावा आगे चलिए salary की बात हो गई और देखते हैं यहाँ पे क्या क्या आपके आपके लिए important है nationality बगएर आपको पता है कि आप इंडिया की region होने चाहिए नेपाल भूटान का भी चलेगा या फिर ऐसे भी जितने अभी मैंने आपको salary assistant की बारे में जब बाते बताई थी वहाँ पे भी यह बात मैंने आपको समझाई थी age limit जो है वह 1 मैं 2023 तक आपकी जो age है वह 21 साल हो जानी चाहिए और 1 मैं 2023 तक आप 30 साल से उपर ना हो यानि कि आपकी जो age है वह 21 से किसकी range होनी चाहिए आपकी age 21 से 30 साल के बीच में होनी चाहिए अब ये चीज आप क्या कर लो सेओर कर लो कि आपका 1.23 तक आप 21 साल के हो गए हो या नहीं हो गए हो या फिर कहीं ऐसा तो नहीं है कि 1.23 तक आपकी जो age है वो 21 से उपर निकल गए है तो ये चीजे जो है वो आप से उर कर लीजेगा age relaxation बागी OBC वाले, SC वाले, SC वाले इनको election से मिलता है वो आपको इसी notification में दिया हुआ है साथ ही साथ ये notification अभी मैं आपको कहां send करने वाला हूँ ये notification अभी मैं आपको send करने वाला हूँ इसी वीडियो की description पे telegram की link given है वहाँ पी इस notification को मैं send कर दूँगा आगे चलिए दोस्तों और दिख लीजे यहाँ पे क्या important है तो यहाँ पे qualifications की बात कर लो तो दोस्तों grade B के अगर general post की बात करें तो उन्होंने बता रखा है कि graduation आपको होना चाहिए या पर अगर graduation नहीं है तो कोई भी equivalent आपके graduation के साथ professional degree होने चाहिए like BTEC वगरा 60% marks आपके होने चाहिए अगर आप general candidate है और SCST वाले अगर आप हैं तो 50% आपके minimum marks होने चाहिए यह चीजे इन्होंने आपके साथ साथ बता रखे है इसके अलावा यह कोई सारी information आपने given है कि अगर आपने ऐसा कोई course किया है किसी रिकरजनाइज उनिवर्स्टी से तो 12 के बाद जिसमें आपने at least 3 साल बिताए है तो वो भी आपका graduation के equivalent professional degree में calculate होगा या फिर PG के अगर बात करोगे तो PG में आपने देखो लिखा होगा है अगर आपने तीन साल बिताए हैं तो तीन साल बिताने का मतलब है कि वो आपका graduation माना जाएगा professional degree के अंदर इसी तरीके से अगर आप RBI grade B के department post की बात करोगे तो यहाँ आप इन्होंने बता रखा है master degree आपकी होने चाहिए economics में economics में master degree का मतलब PG होना चाहिए ठीक है principal constitute में और syllabus namely an M.A.M.S.C. आपका होना चाहिए किस पे quantitative economics में या फिर mathematical economics में या फिर financial economics में business economics, agricultural economics, industrial economics ये सारी चीज़े आपको यहाँ पर बताए गई है अगली बात करेंगे तो यहाँ पर देखो सारी चीज़े mention है इधर बात करेंगे DSIM पोस्ट के लिए तो यहाँ पर भी इन्होंने बता रखा है कि master degree आपकी होने चाहिए mathematics, statistics में, mathematical economics में और statistics में सारी चीज़े आपकी यहाँ पर applied statistics given है informatics विदा minimum 50% marks भी आपके होने चाहिए तो qualification तो मेरे इसाब से आप सब को पताए कि आप कौन-कौन सी post के लिए eligible हो इसके लावा दोस्तो अगर हम बात करें तो यहाँ पे इन्होंने हमको बता रखा है कि online examination का जो phase 1 है वो कौन-कौन से state में उसके center बन रहा है तो पूरी list आपके सामने है कौन से state में आपका center आ रहा है आप यह भी देख सकते हो phase 2nd के जो center है उनकी list उन्होंने यहाँ पे दे रखा है यह phase 2nd के exam आपके कहां-कहां होने वाले है तो यह तो आपके center की list हो गई इसके अलावा दोस्तो फीस की बात करें तो SCST PWD candidate जितने है उनको 100 रुपए प्लस 18% GSTP करना है जनरल OBC AWS जितने candidate है उनको 850 रुपए प्लस 18% GSTP करना है और अगर कोई staff का है तो उसके लिए कोई पैसा नहीं आनि क्या लेडिय कर आप RBI में job कर रहा है तो उसके लिए कोई पैसा नहीं है वो आपका free है इसके अलावा online आपको apply करना है आगे यही information given है कैसे apply करना है photo का size क्या होना चाहिए last date इन्होंने बता रखा है 9 June है तो यह ध्यान रखेएगा last date का wait मत करिएगा last date के पहले ही form को fill कर दीजेगा तो इतनी है आपकी important information है बाकी अगर आप में से कोई बिलकुन नया है जिसको यही नहीं पता कि हमारे exam में क्या क्या चीज़े पूछी आती है तो कहीं भचकने की जड़रत नहीं है सब कुछ आपको इसी notification में दिया गया है कि आपके कौन-कौन से paper होने वाले है आपका economics और social issues का होने वाला है objective type होगा time कितना मिलेगा number कितने होंगे सारी चीज़े आपको जहां पे mention करके बताई गई है phase second or phase third के अंदर तो जो important information थी वो मैंने आपके साथ share कर दी इस छोटे से वीडियो में maximum information share करना ही मेरा motive था इस PDF को मैं आभी send कर देता हूँ telegram पे तो बहां से आप लोग क्या करिएगा download करके अगर detail में पढ़ना चाहते हो तो detail में भी पढ़ लेजिएगा take care everyone अच्छे से अपने आपको prepare करिए मिलते हैं आप से class में thank you